दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, आज से जो यह सप्ताह शुरू है इसमें आधे अगस्त के तो लगभग आधे सितंबर के दिन है और इस वीक में कुछ बहुत बड़ा गुड न्यूज देंगे सीईओ मिस्टर एस, ऐसा होने का पूरा उम्मीद है। सीईओ को भी पता है कि किसी गुड न्यूज से, अपडेट से, अनाउंसमेंट से किसी का मन तो भर सकता है, मगर पेट भरने के लिए अकाउंट में पैसा आना चाहिए। यह लगभग सबको पता है कि कुछ बड़ा पाने के लिए बहुत कुछ सहना पड़ता है, सोने को भी अच्छे जेवर बनने के लिए आग में तपना पड़ता है। जीवन में किसी भी क्षेत्र में सफल होने के लिए दो शक्तियों की जरूरत होती है, सहन शक्ति और समझ शक्ति। यदि ये दोनों आपके पास है तो आप अपने जीवन में निश्चित सफल हो सकते हैं, लेकिन फिर भी इसका कोई ना कोई समय सीमा तो अवश्य होना चाहिए। Onpassive के सभी फाउंडर्स, लीडर्स एंड सीईओ के विचारों को धैर्य से सुनते आ रहे हैं, समझते आ रहे हैं और सम्मान भी देते आ रहे हैं, लेकिन इन सब का भी एक समय सीमा होता है। जुलाई में कुछ बड़ा होगा, अगस्त में कुछ बड़ा होगा, सितंबर में बहुत बड़ा होगा। जुलाई बीत गया, अगस्त भी अपने समाप्ति पर ही है, अब रह गया सितंबर। फाउंडर्स भी सोचते हैं कि चलो उसमें नहीं हुआ तो इसमें कुछ जरूर होगा, और इसी उम्मीद में दर्जनों महीने निकल गए। इस बीच Onpassive में बहुत सारे काम भी हुए, मगर वो नहीं हुआ जिसका सभी इंतजार कर रहे हैं। अब जुलाई अगस्त निकलने के बाद फाउंडर्स की निगाहें सिर्फ सितंबर पर है और सितंबर में बहुत कुछ होने का उम्मीद भी है। अगर सीईओ के भी कहने के अनुसार देखा जाए तो सितंबर अक्टूबर वो बहुत कुछ शुरू होने वाला है जो फाउंडर्स चाहते हैं। इंटरनेशनल लीडर से भी कुछ इस तरह के संकेत मिल रहे हैं जिससे लग रहा है कि ये दोनों मंथ हमारे सब्र के और इंतजार के अंतिम मंथ हो सकते हैं। Onpassive के साथ सभी फाउंडर्स का बहुत बड़ा सहयोग रहा है, वरना इतना बड़ा कम्युनिटी संभव नहीं था। इसके आने में चाहे कितना भी देर हुआ, मगर किसी फाउंडर्स ने कहीं एक भी कंप्लेन दर्ज नहीं कराया। कोई इसी से उनके विश्वास और भरोसे का अंदाजा लगा सकता है। अगर इसके प्रति किसी के अंदर गुस्सा भी है तो सिर्फ लॉन्चिंग में देर होने की वजह से, बाकी कुछ नहीं। और लॉन्चिंग में देर क्यों हुआ है ये भी पता है सभी को, चीजों को और बेहतर करने की वजह से। अब अगर सितंबर अक्टूबर में भी कुछ प्रोडक्ट रिलीज नहीं हुए, पे प्लान या प्रोडक्ट पैकेज नहीं आया, तो क्या फाउंडर्स क्विट करने लगेंगे? बिल्कुल नहीं, मगर उनके बिलीव लेवल कमजोर जरूर होंगे, क्योंकि सबके अंदर धैर्य रखने की क्षमता बराबर नहीं है। बट ऐसा होगा नहीं दोस्त, इस सितंबर अक्टूबर में आपको बहुत कुछ दिखने वाला है और जहां जिंदगी बननी है वहां थोड़ा वेट तो करना ही पड़ता है। लॉन्चिंग को लेकर फाउंडर्स के अंदर जो भी बेकरारियां हैं उसके लिए शायद किसी फाउंडर्स को भी दोषी नहीं ठहराया जा सकता। ऐसे ऐसे मोमेंट क्रिएट हुए हैं उनके सामने, ऐसे ऐसे अनाउंसमेंट और अपडेट्स सुना है उन्होंने, जिससे अब होगा तब होगा का उम्मीद उनके अंदर बढ़ता गया है और यह खासकर वैसे फाउंडर्स के साथ हुआ है जो 2019-20 में ज्वाइन किए हैं। जो लोग 2021-22 में इसमें आए हैं उन्हें इन सबसे बहुत अधिक मतलब नहीं है कि यह कब हो रहा है। अगर बीच-बीच में वैसे मोमेंट क्रिएट नहीं होता, कुछ वैसा अनाउंसमेंट नहीं हुआ होता, तो इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन जिससे सबकी लाइफ बदलने वाली है, चाहे यह 2025 में भी लॉन्च होता तब भी इत्मीनान से लोग इंतजार कर लेते। उनके उम्मीद को पंख पूर्व के वेबिनार से ही मिले हैं, जिसके चलते अब अधिक देर होना उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा। बाकी फाउंडर्स के लॉन्चिंग होने के लिए परेशान होने का दूसरा रीजन कुछ भी नहीं है। लॉन्चिंग में देर होने की वजह कुछ परिस्थितियां भी हैं, कभी बाढ़ का आ जाना, कभी कोविड का आ जाना, कभी कुछ एम्प्लॉय द्वारा मैनेजमेंट को गलत इंफॉर्मेशन देना, ये सारी वजहें भी रही हैं Onpassive को मार्केट में देर से आने का। हालांकि अब सब कुछ ठीक है, इसलिए प्रोडक्ट भी रिलीज होने वाले हैं, मार्केटिंग कैंपेन भी चलेगा और फाउंडर्स के सफलता से जितने भी चीजें जुड़ी हुई हैं वे सब के सब स्टार्ट होंगे। अब किसी को जरा भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। जितने होली, दिवाली, ईद बीतने थे बीत गया, अब ये सारे त्योहार आपका Onpassive के साथ ही मनने वाला है। बस इतना भरोसा रखिए। सीईओ मिस्टर एस भी जी जान से लगे हैं Onpassive को धरातल पर लाने के लिए और इन सब के रिगार्डिंग मुझे पूरा उम्मीद है कि इस सप्ताह सीईओ हमें कोई ना कोई नए अपडेट जरूर देंगे। दोस्त, मैं जानता हूं जब किसी के जेब में पैसे नहीं होते हैं, किसी के पेट में भूख होती है, तो दुनिया का कोई भी ज्ञान, कोई भी प्रवचन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। आपने सुना होगा, भूखे भजन न हो तो गोपाला, यह ले अपनी कंठी माला। विवेकानंद जी ने कहा है कि भगवान के भजन में मन लगाने के लिए एक स्वस्थ तन का भी होना जरूरी है। जब तक भूख शांत नहीं होगा तब तक पूरा का पूरा फोकस भूख पर ही रहेगा, भोजन पर ही रहेगा, चाहे दूसरा चीज सामने कोई कितना भी परोस दे, वह मन को बिल्कुल भी नहीं भाएगा तब तक जब तक पेट को खाना ना मिल जाए। जिनका पेट भरा है वे तो भजन का पूरा आनंद लेंगे, लेकिन जो भूखे पेट है उसके लिए उस भजन का कोई मतलब नहीं है, उसको अभी जरूरत है भोजन की। यहां भी लगभग दो तरह के फाउंडर्स हैं, एक वे जिनका पेट ऑलरेडी भरा हुआ है और एक वे जिसने भूखे पेट रहकर भी इस बिजनेस को ज्वाइन किया है, ये सोचकर कि जब लॉन्च हो जाएगा तो हमारी सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी, और ऐसा होगा भी। लेकिन मेरे समझ से ऐसे लोगों के लिए थोड़ी बहुत भी इनकम स्टार्ट हो जाए तो बड़े इनकम के लिए वे 2030 तक भी आसानी से इंतजार कर लेंगे। ये सब ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि मेरे टीम मेंबर या बहुत सारे फाउंडर्स इस तरह की बातें करते हैं हमसे, और इस तरह की बातें देखा जाए तो बहुत सारे लोगों के अंदर है, वे अपने लोकल लीडर से इन सब मुद्दों पर बात भी करते हैं, लेकिन ये सब बातें बड़े मंच पर नहीं पहुंच पाता। क्योंकि मुझे जो सच्चाई दिखती है मैं उस पर जरूर चर्चा करना चाहता हूं, चाहे वो Onpassive के बारे में हो, सीईओ मिस्टर एस के बारे में हो, लीडर्स के बारे में हो या फिर फाउंडर्स के बारे में हो। मैंने Onpassive को लेकर फाउंडर्स को काफी मोटिवेट भी किया हूं और जरूरत महसूस होने पर फाउंडर्स की आवाज को भी मजबूत करने का काम किया हूं और अभी भी जरूरत पड़ने पर मैं पीछे नहीं हटने वाला। हालांकि अब इस सब का जरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि अब हमारे सोच से पहले यहां बहुत सारा कुछ दिखने जा रहा है। सच पूछिए तो हम अपनी समस्याओं के चलते परेशान हो रहे हैं कि इनकम जल्दी से स्टार्ट हो जाता तो बहुत अच्छा रहता, वरना ऐसे कॉन्सेप्ट के लिए जहां हम फर्श से उठकर सीधे अर्श तक जाने वाले हैं, उसका कितना दिन भी इंतजार करना पड़े कम ही है। लोग तो गरीबी में ही पैदा होते हैं और गरीबी में ही दुनिया से विदा हो जाते हैं। उनके पूरे जीवन का सफर काफी मुश्किल भरा होता है, उनके सारे सपने उनके साथ ही चले जाते हैं। इससे तो हजारों गुना बेटर है थोड़ा वेट कर लेना, जहां हमारे जीवन से हमेशा हमेशा के लिए गरीबी दूर होने वाली है और हम अपने एक एक सपनों को यहां पूरा करने वाले हैं। दोस्त, अब दिन आने वाले हैं हमारे खुशियों के। जितना सब्र करना था हमने किया, जितना वेट करना था हमने किया, बट ये सब अब बीती बातें होने वाले हैं। अब हम इंटर करने वाले हैं उस फेज में जहां सब कुछ हमें उम्मीद से अधिक मिलने वाला है। सितंबर में ही हैदराबाद ऑफिस में एम्प्लॉई एंड उनके फैमिली के लिए बहुत बड़ा इवेंट सेलिब्रेट होने वाला है ऑफिस के स्थापना दिवस पर। उस दिन भी हमें कुछ खुशखबरी मिलने की उम्मीदें हैं। बस इतना मानकर चलिए सितंबर अक्टूबर पूर्व के जैसा खाली नहीं जाएगा। इसमें ऐसा कुछ जरूर होगा जिसे देखकर हमारे साथ साथ पूरी दुनिया भी हैरान होने वाली है। और अब रियल में प्रोडक्ट रेडी है तो अब इससे अधिक देर होने का कोई मतलब नहीं है, इसे लॉन्च हो ही जाना चाहिए। दोस्त, अपना विश्वास और भरोसा बनाए रखिए। अब इन सब चीजों के होने में अधिक देर नहीं लगने हैं। बहुत जल्दी हमारे उम्मीदों पर खरा उतरेगा Onpassive. ऊपर वाला भी देख रहा है हमने कितना सब्र किया है इस बिजनेस के लिए, उसने भी हमारे लिए जरूर कुछ बढ़िया सोच रखा होगा, तभी ये कॉन्सेप्ट मिला है हमें। जिंदगी तो यहाँ हंड्रेड परसेंट बदलनी है दोस्त, बस टाइमिंग को लेकर कुछ फाउंडर्स थोड़ा परेशान है। अब ये भी परेशानी नेक्स्ट और उसके नेक्स्ट मंथ से दूर ही होने वाली है, क्योंकि ये दोनों मंथ स्पेशली फाउंडर्स के लिए बहुत खास होने वाले हैं। तब तक आने वाली कामयाबी को देखकर एंजॉय करिए, मस्त रहिए और स्वस्थ रहिए, क्योंकि बिना स्वस्थ रहे किसी भी चीज को एंजॉय नहीं किया जा सकता। सो अपने हेल्थ पर भी ध्यान देना है, तभी हम बड़ी कामयाबी का आनंद ले पाएंगे। आपकी उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।